हाई, तोडे वी आगूंग टू लर्न डीडी एल्गोर्थम फॉर लाइन तो डीडी एल्गोर्थम क्या करता है कि जो आपका डिफरेंस है पॉइंट्स के बीच में उसको एनलाइज करके लाइन ड्रॉ करता है तो लाइन के लगोर्थम जो एक्वेशन है वो है y equal to mx plus c m कह है slope और c जो है step value है तो अगर starting point आपका x0 y0 है और ending point आपका किसी line में x1 y1 है तो आप क्या करते हो जो x1 होता है वो यह difference है यह difference है यहाँ का x1 equal to x0 plus dx और y equal to y plus dy अगर normal equation से देखें तो यह इस तरीके से find होता है computer graphics में जो आपकी screen होती है वो pixels में divide होती है तो यह हम assume करते हैं यह screen है और यह छोटे छोटे यह pixels है so हम इस pixel को select करके line draw करते है computer graphics में तो line draw करने के लिए three conditions होती है तो three conditions है कि अगर आपकी slow या तो less than 1 हो ठीक है यह जो exactly 45 degree पर होता है तो वो क्या होता है that is equal to 1 तो इसमें क्या होए m equal to 1 तो आपकी line इस तरीके से 45 degree से draw होगी और अगर line आपकी 45 degree पर draw होती है तो कोई अगर point आपका 11 है और next point आपका 44 है तो यह आपका क्या है कैसे increase हुआ है अगर x आपका पहले 1 था और y 1 था तो next x और y क्या होती है 1 प्लस 1 और 1 प्लस 1 भलब 22 हो जाएगी ठीक है क्योंकि 45 degree पर है तो इन दोनों का slope क्या होगा 45 degree next क्या होगी 33 होगी तो x और y दोनों 11 से increase होते हैं लेकिन अगर m की value less than 1 है its mean line आपकी कैसे होगी यहां से इस तरीके से draw होगी ठीक है थोड़ा सा ऐसे उपर होगी तो इसमें क्या होगा कि जो x की value है वो ज्यादा fast जो है increment हो रही है ठीक है x की value ज्यादा तेजी से increment हो रही है जबकि y की value अगर आप देखें इस line में तो बहुत थोड़ी सी increment होई है ठीक है जबकि x की value बहुत ज्यादा increment होई है तो इसमें जब m is less than 1 होगा तो x की value increase होगी x plus 1 लेकिन y की value increase होगी सिर्फ y equal to y plus m m जो है slope है और जब m is greater than 1 होगा तो क्या होगा तो line कुछ कैसे draw होगी कुछ इस तरीके से draw होगी ठीक है जिसमें आपको लगे गई y जो है ज्यादा तेजी से आगे बढ़ रहा है जबकि x की value अगर हम x की value देखें वो ज्यादा आगे नहीं बढ़ रही है तो इस case में आपका जो next x की value होगी वो होगी x is equal to x plus 1 by m और y equal to होगी y plus 1 ठीक है तो अगर m is greater than 1 है तो y की value 1 तो increase होनी है लेकिन x की value 1 by m से increase होगी और अगर m less than 1 है तो y की value m से increase होगी और x की value 1 से increase होगी और अगर m equal to 1 है तो x और y दोनुर 1 1 से increase हो करके next आपको pixel value find हो जाएगा तो यह आपका dda algorithm है तो dda algorithm में आपके two cases है तो आपको first m की value find करनी है तो m की value क्या होगी that is अगर आपका starting point x0 y0 ending point x1 y1 है तो यह होगी y1 minus y0 upon x1 minus x0 ठीक है फिर आपको m check करेंगे m is less than 1 है तो next x की value क्या होगी अगर x0 y0 आपने पहले से plot कर रखा है put pixel के through तो next x of n क्या होगा x0 plus 1 क्योंकि m is less than 1 है तो x ज्यादा तरही से बढ़ेगा तो इसलिए इसके 1 से increase करेंगे each pixel जैसे यहाँ एक point आपका है जैसे यह क्या होगा आपका 1,0 है तो यह क्या हो जाएगा 2,0 और यह क्या हो जाएगा आपका 2,1 ठीक है तो 1 तो आपका each pixel 1 increase करता है तो इसलिए x of n equal to x0 plus 1 कर दिया y की value क्या है कि 1 increase कर भी सकती है नहीं मतलब यह pixel आपने select किया next time आपने फिर h select कर ले इसका y की value आपने increase नहीं की सिर्फ x की value increase की है तो अब यह plot मतलब put pixel आपने किया x of n, round of y of n तो round का मतलब 3.5 है that is equal to 4 अगर 3.4 है that is equal to 3 और m is greater than 1 है तो आप यह equation find करेंगे अगर हम इसको generalize करना चाहें तो next आप इसके आगे equation लिख सकते हैं x not equal to xn और y not equal to yn और इसको एक किसमे लिख सकते हैं एक loop में इसको आप loop में चलाना और condition कहां तक जाएगी जब तक x की value क्या हो जाती है x1 क्योंकि x जादा तरही से बढ़ड़ा है तो आप इसको पूरे एक loop में लगाके x not से start करके और loop को x1 पे end कर देंगे ऐसे ही यहाँ y की condition पे लगा देंगे और यहाँ अगर जन्रलाइज करने के लिए y not equal to yn और x not equal to xn आपका लेना ठीक है फिर वह starting पाई मतलब एक pixel सेलेक्ट हुआ तब यह next pixel के लिए starting point हो जाएगा आपका 0,1 है ending point 4,3 है ठीक है तो डीडी अल्गॉर्णम में पहले आप m की value find करेंगे तो m की value क्या हो जाएगी 3-1 divided by 4-0 which is equal to 2 by 4 equal to 0.5 तो its mean it is less than 1 तो next की value क्या होगी आपकी x की value 1 increase होगी y की value सिर्फ m increase होगी तो हमने assume किया कि आपका 0.1 है first value है तो next value क्या होगी आपकी 0 plus 1 which is equal to 1 और y की value क्या है कि 1 plus 0.5 जो m की value है तो this is equal to 1.5 तो यह plotting है मलब put pixel तो इसका put pixel क्या होगा 1 और इसका 1.5 का round y of yn करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 ठीक है यह आपका plot है यह इसको कह सकते है put pixel है अब next जब फिर अगेन यह loop चलेगा तो 1 की value तो 1 increase होगी which is equal to 2 और y की value क्या होगी 1.5 पहले 1.5 थी plus 0.5 which is 2 तो plotting क्या हो जाएगी 2,2 round of 2 क्या होगा 2 होगा फिर next में क्या हो जाएगा 2 plus 1 यह 2 था इसमें 1 increase होगा which is 3 यह क्या है 2 plus 0.5 which is equal to 2.5 तो 2.5 का round क्या क्या करेंगे तो क्या होगा 3 और 3 का 3 ही रहेगा फिर next में 3 plus 1 4 हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा 2.5 प्लस 0.5 ठीक है यह 0.5 क्या है वह M की value है और यह इस equation से add हो रहे है यह next value तो यह क्या हो जाएगा 2.55 3 तो यह क्या value हो गई 4 यह 3 तो X की value क्या हो गई 4 which is X1 मैंने last तो यह loop आपका कहा तक चलना था मैंने कहा था X1 तक चलना है तो अब आपकी plotting क्या हो गई 0 1 तो आपने पहले plot कर रखा था next 1 2 फिर 2 2 फिर 3 3 फिर 4 3 तो आपकी line यहां से 0 1 से start होगी फिर next होगी 1 2 तो 1 2 आपका क्या है यह है फिर 2 2 और फिर 3 3 और फिर 4 3 तो यह इस तरीके से आपकी line draw होगी ठीक है तो यह आपके pixels colored हो जाएंगे ठीक है तो यह illuminate हो करके यहां काफी बड़े हैं बड़ पिक्सल बहुत छोड़ छोटे होते हैं इसलिए इस तरीके से आपकी line draw हो जाएगी so this is DDA algorithm thank you